ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें रिसेंटली काफ़ी चेंजेस आई हैं, वो सारा हम इसमें अकाउंट करके देख लेंगे। MEASUREMENT OF INFLATION, तो हमने इन्फ्लेशन में अभी तक इन्फ्लेशन के टाइप्स देखे, उसके कॉजेज देखे, demand pull and cost push. हमने इन्फ्लेशन के अलग व्यूज़ देखे, केनीजियन व्यू क्या था, मॉनेटरिस्ट व्यू क्या था। उसके बाद हमने ये भी देखा कि इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट क्या पड़ता है अलग-अलग चीज़ों पे। मैंने 15 इम्पैक्ट्स आपको पढ़ाए, उसमें हमने थोड़ा डिटेल में भी कुछ कुछ इम्पैक्ट को लिया। आज हम देखेंगे कि इन्फ्लेशन को मेजर कैसे किया जाता है। तो MEASUREMENT से पहले कि कौन-कौन सा MEASUREMENT है इन्फ्लेशन का, हमें सबसे पहले समझना है इसमें, इसको हम कहते हैं the base effect, जिसकी कल बात हो रही थी, the base effect. <clears throat> तो एक लिस्ट लिखते हैं पहले, क्या-क्या हम, अ, इसमें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डिस्कस होगा बेस इफेक्ट, उसके बाद हम MEASUREMENTS के, अ, देखेंगे कौन-कौन सा MEASUREMENT है इन्फ्लेशन का। सबसे पहला जो हम लेते हैं डब्ल्यू पी आई, इसको क्या कहते हैं हम, होल सेल प्राइस इंडेक्स। इसी के अंदर साथ साथ लिखो, इसी के अंदर हम देखेंगे W F P I, W F P I wholesale food price index, wholesale food price index. उसके बाद हम देखेंगे टोमेटो प्राइस इंडेक्स, ऐसे ही एक और है कॉलीफ्लावर प्राइस इंडेक्स एक्स्ट्रा। ये आपका हो गया डब्ल्यू पी आई। उसके बाद हम देखेंगे C P I, consumer price index, consumer price index. Consumer price index यानी सी पी आई में हमें 10 टाइप्स पढ़ने हैं इसके। पहला C P I I W, I W का मतलब है industrial workers, industrial workers, C P I I W, ये पहला टाइप है इसका। सेकेंड टाइप 1, ये 2, C P I A L, A L का मतलब है agricultural labourers. Number 3 C P I R L, rural labourers. Number 4 C P I U N M E, U N M E urban non manual employees, urban non manual employees. पहले तो हमारे पास सीपीआई में यही चार हुआ करते थे, फिर हमने <clears throat> इसमें कुछ एडिशंस किए। नंबर फाइव सीपीआई रूरल, या इसको हम सीपीआई आर कहते हैं, आर का मतलब रूरल। उसके बाद सीपीआई यू, यू यानी अर्बन। उसके बाद सीपीआई सी, सी का मतलब कंबाइंड। उसके बाद नंबर एट पे C F P I, C F P I consumer food price index, C F P I consumer food price index, C F P I R यानी rural. Number nine C F P I U यानी urban. Number ten C F P I C यानी कंबाइंड। ये हो गया आपके दस कंज्यूमर प्राइस इंडेक्सेस। इसी में हम एक और इंडेक्स देखेंगे, वो असल में, um, cost of living index, cost of living index,
ये किसमें देखेंगे?
इसी में सीपीआई में कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स। उसके बाद एक और MEASUREMENT देखेंगे हम इन्फ्लेशन का, नंबर थ्री जीडीपी डिफ्लेटर। ये हमने ऑलरेडी देख, देखा है, पर सिंस ये इस्तेमाल होता है MEASUREMENT ऑफ इन्फ्लेशन के लिए तो यहाँ पर इसको मेंशन करना इंपॉर्टेंट है, जीडीपी डिफ्लेटर। उसके बाद एक और MEASUREMENT हम देखेंगे PPI, producer price index, producer price index PPI. उसके बाद एक और देखेंगे SPI, SPI service price index SPI. उसके बाद HPI, HPI housing price index, housing price index. उसके बाद उसके बाद एफएफपीआई, इसका फुल फॉर्म है FAO food price index, FFPI। और फाइनली एक और है जो, अ, इसमें तो नहीं हम डालते हैं, पर क्योंकि इंडेक्सेस करने हैं वो मैं इसी में करा, करा लूँगा। मिजरी इंडेक्स, मिजरी इंडेक्स, इसको यहाँ पे मिसलेनियस लिखना, misery index, misery price index, sorry misery price index. तो ये सब देखना है। सबसे पहले देखते हैं हम base effect, MEASUREMENT OF INFLATION।